Jio handset 5G setting problem. जी हाँ दोस्तों, यदि आप सभी jio का सिम यूज़ कर रहे होंगे तो आपका जो है jio का जो है 5G नेटवर्क शो नहीं कर रहा होगा। इवन आपने जो यहाँ पे सभी कंपैटिबिलिटी को भी चेकआउट कर लिया, right. So don't worry at all. इस वीडियो में आप सभी जानोगे कैसे आप अपने किसी भी एंड्रॉयड फ़ोन में 5G को इनेबल करेंगे, चाहे आपका यहाँ पे जो है कंपैटिबिलिटी या फिर हेडसेट प्रॉब्लम शो कर रहा है, ठीक है। तो ये वीडियो काफ़ी छोटी है और इस वीडियो में आप जानेंगे इसका हंड्रेड वन परसेंट सोल्यूशन क्या है, कैसे आप सभी इसको चला सकते हैं 5G को। अगर आप बार बार इसको परेशान हो गए, इनेबल करते हैं फिर भी 4G आ जाता है, ठीक है। तो चलो मैं शुरू करता हूँ इस वीडियो को। आपको स्टेप टू स्टेप देखना है, किसी भी पार्ट को स्किप नहीं करना है, क्योंकि मैंने सारी ही डिटेल में आपको वीडियो बतानी है। तो सबसे पहले आपको काम क्या करना है, जाकर अपने फ़ोन में इस तरीके से जाएं। यहाँ पे आपको जो है सबसे पहले अपने फ़ोन का मोबाइल डेटा एक बार टर्न ऑफ करें जस्ट फॉर फाइव सेकेंड के लिए, उसके बाद टर्न ऑन कर दें। अब ऐसा मत सोचना कि भाई ये क्या छोटी छोटी चीज़ें बता रहा है, काफ़ी यूज़फुल है ये, आखिर में आपको पता चलेगी कैसे आप सभी ने इसको इनेबल कर लिया है, ठीक है। ये करें। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इस तरीके से settings को क्लिक करें। settings पे जाने के बाद आपके फ़ोन में जो है यहाँ पे वाईफाई अगर कनेक्टेड है तो अभी आप उसको बंद कर दें, जस्ट मोबाइल डेटा पर ही रहें, ठीक है। तो अभी तुम्हें क्या करना है, यहाँ पे जाएगा कनेक्टिविटी और इस तरीके से आपको हॉटस्पॉट की एक सेटिंग देखने को मिलेगी। करते हैं, मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पे मिल जाएगी शायद, हाँ। तो यहाँ पे आपको जाना है, हॉटस्पॉट पे क्लिक करते हैं इस तरीके से, ठीक है। और यहाँ पे आपको जो है इस तरीके से एक बार हॉटस्पॉट को इनेबल करना है, ठीक है, या फिर यहीं से कर लो डायरेक्टली, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। जस्ट फॉर फाइव सेकेंड के लिए इसको इनेबल करो। इनेबल करने के बाद अब आप इसको ऑफ कर देंगे हॉटस्पॉट को, ठीक है। नेक्स्ट आपको क्या करना है, अपने फ़ोन की जो है डेवलपर settings को इनेबल करना है। यहाँ पे जाओ, इस तरीके से डेवलपर सेटिंग लिखो या फिर डेवलपर सेटिंग को इनेबल करो। सबसे पहले यहाँ पे आएगा डेवलपर ऑप्शन, ये आपको डायरेक्टली नहीं मिलेगा, आप अपने फ़ोन में जाना, डेवलपर ऑप्शन को इनेबल कैसे किया जाता है किसी भी वीडियो को देख लो कि how to enable developer option in setting phone में, ठीक है। यहाँ पे जाने के बाद इसको आप टर्न ऑफ होगा, इसको टर्न ऑन करो। टर्न ऑन करने के बाद इसी के नीचे जाना, यहाँ पे आपको एक सेटिंग मिलेगी जो कि मैं आपको बता देता हूँ, वो जो है कनेक्टिविटी से रिगार्डिंग होती है, तो काफ़ी हेल्प करती है अगर आपका जो फाइव जी यहाँ पे चल नहीं रहा होगा तो, ठीक है। तो इस तरीके से थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करते हुए आपको फाइंड करना है, वो आपको मैं बता देता हूँ। तो गाइज आपको ना यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन में एक सेटिंग देखने को मिलेगी जिसका नाम होगा मोबाइल डेटा ऑलवेज एक्टिव, इसको आप इनेबल कर दें। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आएगा वाईफाई स्कैन थ्रोटलिंग, इसको भी आप इनेबल कर दें, ठीक है। ये दो settings को आपने इनेबल करना है। उसके बाद इसको आप बैक करें, बैक कर देते हैं हम यहाँ पे, ठीक है। अब तुम्हें क्या करना है, इस तरीके से जाना है और यहाँ पे आपको जो है एयरप्लेन मोड को इनेबल करना है, ठीक है। देख लें जैसे जैसे मैं स्टेप फॉलो करवा रहा हूँ वही काम करते हैं, मैंने भी इसी तरीके से फाइव जी को इनेबल किया था। अब आप इसको ऑफ कर देंगे। ऑफ करने के बाद अभी तुम्हें क्या करना है, इस तरीके से जाओ मोबाइल की settings के ऊपर। settings के ऊपर जाने के बाद यहाँ पे आपको लिखना है रीसेट। अब चिंता ना करें दोस्तों, मैं यहाँ पे रीसेट नहीं कराने वाला हूँ कुछ भी, आपका डेटा बिल्कुल सेफ है। रीसेट ऑप्शन पे जाएंगे, यहाँ से आपको जो अपने फ़ोन में जो है जाकर रीसेट वाईफाई और मोबाइल डेटा ब्लूटूथ, इसको आप क्लिक करके जो है आपकी जो कनेक्टिविटी वाली सेटिंग है वो रीसेट हो जाएगी, ठीक है। इसको आप यहाँ पे क्लिक करके अपना पासकोड एंटर करके इसको आप रीसेट कर देना है। नेक्स्ट आपको क्या करना है, इस तरीके से बैक करें, ठीक है। फैक्ट्री रीसेट मत करना, नहीं तो आपका फ़ोन का जो है सारा डेटा चला जाएगा, वो मत करना, सिर्फ नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है, ठीक है, इतना करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जाना है settings के ऊपर। अब आपको जाना है मोबाइल डेटा है।
तो गाइस आपके सामने जो यहाँ पे इस तरीके से एक ऑप्शन मिलेगी जिसका नाम होगा मोबाइल नेटवर्क या फिर मोबाइल डेटा। उसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ से आपका जो है जो भी डेटा है वो आपको शो करेगा। उसके बाद यहाँ पे आपको जो है वोल्ट करके देखने को मिलेगा, ये ऑफ होगा तो इसको आप टर्न ऑन कर दें। टर्न ऑन करने के बाद यहाँ से आप सभी चेकआउट कर सकते हैं प्रीफर्ड नेटवर्क टाइप, इसको आप जो है डेफिनेटली फाइव जी रिकमेंड पे कर देना। अगर ये एल टी ई है या फिर थ्री जी है तो आप इसको फाइव जी पे कर देना, ठीक है। ये ध्यान से करना, यही काम की सेटिंग है, इसको इनेबल कर देना। यही रीज़न है कि वहाँ पे लोगों को आता है कि आपकी जो सेटिंग है फाइव जी पे नहीं है, तो आप इसको अगर एल टी जी या फिर फोर जी या फिर थ्री जी पे है तो आप इसको फाइव जी पे कर देना। उसके बाद आप सभी इसको बैक करेंगे, ठीक है, इतना कर देना, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इस तरीके से जाओ माई jio ऐप के ऊपर, यहाँ पे प्ले स्टोर ओपन करो और इस तरीके से लिख दो माई jio, ठीक है। जो भी आप माई jio लिखोगे ना, लिखने के बाद आपके सामने इस तरीके से एप्लीकेशन आएगी, इसको आप अपडेट कर लें। चलो मैं फटाफट इसको अपडेट कर लेता हूँ, उसके बाद क्या करना है वो भी आपको बता देता हूँ, ठीक है। आना शुरू हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने थोड़ी सी ब्राइटनेस कर लेता हूँ, ऑलमोस्ट यहाँ पे जो एप्लीकेशन को ओपन कर देते हैं, ठीक है। तो ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे इस तरीके से इंटरफेस आएगा, ओ टी पी डालकर लॉगिन वॉगिन कर लेना अगर आपने लॉगिन नहीं कर रखा था, ठीक है। तो अभी आपको क्या करना है, इस तरीके से यहाँ पे हम कर देते हैं बैक। बैक करने के बाद मोबाइल डेटा पे जाना है। मोबाइल डेटा पे जाने के बाद यहाँ से आपको जो थोड़ा सा नीचे जाना है इस तरीके से, और मेरे ना फ़ोन में ऑलरेडी यहाँ पे फाइव जी इनेबल्ड है, डेट्स आई ऐसा शो कर रहा है। आपके फ़ोन में यहाँ पे ट्रू फाइव जी करके एक ऑप्शन आएगा, ठीक है। मैंने इसको ऑलरेडी कर लिया, डेट्स आई ऑप्शन शो नहीं कर रही है, बट फिर भी मैं आपको बताता हूँ इस तरीके से ऑप्शन आएगा, यहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। ये देखो चेक फाइव जी आएगा रेड लाइन्स, इसके ऊपर आप क्लिक करें, मेरा ऑलरेडी इनेबल्ड है, ठीक है। तो हो सकता है कि दोस्तों यहाँ पे देखो मेरे को यहाँ पे यार Jio welcome offer not applied, but मेरे फ़ोन में ऑलरेडी यहाँ पे फाइव जी चल रहा है क्योंकि मैंने इसको ऑलरेडी जो है चला लिया था। अब देखो ये ना प्रॉब्लम कोई बड़ी नहीं है, मेन प्रॉब्लम थी आपको जो यहाँ पे सेटिंग में जाके हेडसेट वाली जो प्रॉब्लम आ रही थी इसको आप डेफिनेटली कर लेना। और मैं आपको चीज़ें बता देता हूँ, अगर इतना करने के बाद वैसे आप कहोगे कि भाई तेरे फ़ोन में तो ये सारी चीज़ें हुई नहीं, फिर भी फाइव जी कैसे शो कर रहा है, क्योंकि मैंने इसको ऑलरेडी इनेबल कर लिया था। अब ये फाइव जी जो आता है ना jio वेलकम ऑफर, ये अब अप्लाई ना हो तो भी ठीक है, हो जाता है तो भी ठीक है, ये ज़रूरी नहीं है। मेन होता है कि आपको क्या करना है, अपने फ़ोन में जो है सिम है उसमें ढाई सौ का एक बार रिचार्ज करवा लेना कम से कम। उसके बाद चेकआउट कर लेना कि आपका फ़ोन जो है फाइव जी सपोर्टेड होना चाहिए। तीसरा है कि आपके एरिया में फाइव जी नेटवर्क भी होने चाहिए, ठीक है। ये सब करने के बाद और एक अपने फ़ोन को लेटेस्ट वर्जन में सॉफ्टवेयर अपडेट भी कर लेना। आप जाओ अपनी सेटिंग्स में, ठीक है, यहाँ पे देख लेना कि आपका सॉफ्टवेयर अपडेट भी अप टू डेट होना चाहिए। सॉफ्टवेयर अपडेट लिखो यहाँ से, और कुछ नहीं करना, आपका जो फाइव जी वो चल पड़ेगा, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। और यही करना है। और jio वेलकम ऑफर आता है तो भी ठीक है, नहीं आता तो भी ठीक है, क्योंकि फाइव जी अगर आपका फ़ोन में सपोर्टेड है तो चल ही पड़ेगा ऑटोमेटिकली। ये देखते हैं यहाँ पे फाइव जी आ रहा है मेरे फ़ोन में, जबकि यहाँ पे वेलकम ऑफर शो नहीं कर रहा है क्योंकि मैंने इसको ऑलरेडी इनेबल कर लिया था। अब वेलकम ऑफर की जरूरत नहीं है, बस इतनी सेटिंग ध्यान रखो जो मैंने आपको बताई है, उसके बाद आपका फाइव जी चल जाएगा। आई होप सो वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगी गाइस। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys.